Hello everyone, welcome to my channel once again. तो आज मैंने बनाया है गर्मा गर्म बहुत ही डिलीशियस बिरयानी। तो यहाँ पर आइए जानते हैं बिरयानी की रेसिपी सबसे पहले। तो यहाँ पर मैंने चिकन लिया है, ये अराउंड वन के जी चिकन है और मैंने इसमें जो जो मसाले डाले हैं मैंने स्क्रीन पर मेंशन कर दिए हैं। तो आप इसके अकॉर्डिंगली यहाँ पर आप पॉज करके देख सकते हैं कि मैंने क्या क्या मसाले डाले हैं, आपको वो मसाले इसमें डालना है। और अराउंड हाफ एन आवर या फिफ्टीन मिनट्स के लिए आपको इसको रेस्ट पे रखना है। तो मैंने इसमें मसाले डालने के बाद मैंने इसको हाफ एन आवर के लिए फ्रिज में रख दिया था। अच्छे से मसाले मिला लीजिए ताकि सारे मसाले हर एक पीस में अच्छे से मिल जाएं। और यहाँ पर मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है और यहाँ पर मैंने अराउंड थ्री मीडियम साइज़ की अनियन लिया है, जिनको मैंने सर्कुलर शेप में काट लिया है और उसको मैंने गरम तेल में इसमें डाल दिया है। तेल को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया था। मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है, आप रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। और प्याज अच्छे से लाल होने के बाद मैंने जो पीसेस जो मैरिनेट करके मैंने रखा था उनको मैंने पैन में डाल दिया है और इनको अच्छे से मिला लेंगे हम लोग। अच्छे से भूनना है इनको आपको। और थोड़ी देर के लिए मैंने ढक दिया था इसको। ढकने के बाद ये देखिए यहाँ पर आपका चिकन अराउंड 80 परसेंट तक कुक हो जाना चाहिए। तो यहाँ पर मेरा चिकन अच्छे से कुक हो गया है 80 परसेंट। यहाँ पर मैंने चावल के लिए पानी लिया है। चावल को मैंने मैंने बासमती राइस यूज़ किया है, जिसको मैंने आधे घंटे के लिए सोक कर दिया था। यहाँ पर मैंने एक किलो के अराउंड मैंने चावल लिया है। एक किलो मेरा चिकन है तो एक किलो मैंने चावल भी लिया है। और यहाँ पर मैंने पानी में तीन चार हरी मिर्ची और तेज़पत्ता डाल दिया था। अच्छे से ये बॉयल होने लगा है। अब इसमें हम और भी मसाले डालेंगे, जैसे कि यहाँ पर मैंने यहाँ पर ज़ीरा डाला है। ये around one and half teaspoon ज़ीरा है। दस से पंद्रह गोल मिर्चें हैं, एक स्टार अनीज़ है और ये छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का। अब इसको ढक देंगे और अच्छे से बॉयल आने देंगे। इसमें जब ये अच्छे से बॉयल हो जाएगा, सारे मसाले अपने अर्क अच्छे से छोड़ देंगे, तब हम इसमें चावल मिलाएंगे। अभी मैंने इसमें नमक नहीं डाला है, नमक हम बाद में डालेंगे। तो यहाँ पे ये बासमती राइस है मेरे पास, जिसको मैंने आधे घंटे सोक किए थे। मैं इसको डाल दूँगी इसमें। अच्छे से इनको मिला दीजिए हल्के हाथों से और फिर उसमें नमक डाल दीजिए। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें। थोड़ा नमक इसमें ज़्यादा डालें क्योंकि हम चावल में जब नमक डालते हैं तो थोड़ा सा पानी भी हमारा ज़्यादा होता है। पानी चावल से आपको दुगना लेना है। अगर आपका एक किलो चावल है तो इसमें आराम से डेढ़ लीटर पानी आप लेके चलिए। अच्छे से इसको कुक करना है। अभी देखिए मैं चावल मेरा अभी ये प्रॉपर पका नहीं है, इसको हमको around seventy to eighty percent cook करना है। तो ये अभी थोड़ा सा कच्चा है, देखिए ये आसानी से टूट जा रहा है। तो इस अभी ये कच्चा है। अभी मैं इसको थोड़ी देर और कवर करके पकाऊंगी लगभग एक मिनट के लिए।
और अब अब यहाँ पर चावल पूरा प्रॉपर हो गया। अब मैं इसका पानी स्टेन कर लूँगी। स्टेन करने के बाद मैंने यहाँ पर थोड़ा सा चावल नीचे छोड़ दिया है। अब मैं लेयर लगाऊँगी चिकन मसाले की और चावल की। तो पहले मैंने थोड़ा सा चावल रखा उसके ऊपर आप चाहे तो चिकन भी पहले रख सकते हैं। अब मैंने उसके ऊपर चिकन डाला है और फिर मैंने उसके ऊपर चावल डाला है। चावल में हमने कोई भी ऑयल यूज़ नहीं किया था, इसलिए हम चावल में ऑयल बाद में डालेंगे। फिर यहाँ पर मैंने फिर थोड़ा सा चावल और लिया है और फिर मैं यहाँ पर चिकन के मसाले की लेयर लगाऊँगी। ये आखिरी लेयर है चिकन की। अच्छे से मसाले पूरे में फैला दीजिए और फिर इसके ऊपर चावल डाल दीजिए। बहुत ही इजी बहुत ही जल्दी बनने वाली ये रेसिपी और बहुत ही टेस्टी बनती है। घर में सबको बहुत अच्छी लगेगी। आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा अपने घरों में। इसके ऊपर मैंने चावल डाल दिया है। अब मैं जर्दे वाला रंग डाल दूँगी इसमें फ़ूड कलरिंग के लिए। अगर आपको नहीं डालना है तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं इसको, या फिर आपके पास अगर केसर के स्ट्रेन्स हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। उसको थोड़ी देर के लिए दूध में भिगा कर उसमें डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें क्योड़ा वाटर डाला है थोड़ा सा और थोड़ा सा ऊपर से स्प्रिंकल किया है गरम मसाले। और यहाँ पर मैंने प्याज फ्राई करके रखी थी, वो मैं ऊपर से डाल दूँगी। और प्याज तलते टाइम जो भी तेल थे मैंने वो भी डाल दिया और मैं अलग से इसमें रिफाइंड ऑयल भी डालूँगी। आप चाहे तो यहाँ पर देसी घी भी डाल सकते हैं, देसी घी का भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ पर मैंने around four to five teaspoon मैंने यहाँ पर देसी घी रिफाइंड ऑयल डाला है। उसके ऊपर मैंने एल्युमिनियम फॉइल लगा दिया है और इसके ऊपर मैंने ढक्कन लगाकर कुछ हैवी वेट इसके ऊपर रख दिया है। नीचे मैंने इसको तवे पर रखा था, मैं वीडियो शूट करना भूल गई थी। यहाँ पर तवे के ऊपर मैंने इसको स्टीम किया था। लगभग बीस मिनट के लिए आप इसको स्टीम कर दीजिए। और यहाँ पे ये देखिए कितना खिला खिला चावल बना है। Thank you so much guys, please इसको ट्राई कीजिएगा घर पे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए please. Thank you so much for watching, enjoy the video.